हेलो फ्रेंड्स, आज हम Microsoft Word में थीम्स ग्रुप पे काम करेंगे। थीम ग्रुप जो है वो हमारा पेज लेआउट टैब पर होता है। उसमें सबसे पहला कमांड है थीम्स का। थीम्स यानी कि हम अपने डॉक्यूमेंट में अगर कोई थीम अप्लाई करना चाहते हैं तो हम यहाँ से थीम्स वाले ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक करेंगे। यहाँ हमारे सामने काफ़ी सारी प्री डिफाइंड थीम स्टाइल आएंगे। हम जिस भी थीम स्टाइल पर अपने माउस को रोल ओवर करेंगे वो उसका लाइव प्रीव्यू भी आपको शो करेगा। आप जो भी थीम स्टाइल अपने डॉक्यूमेंट पे अप्लाई करना चाहते हैं आप उससे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। लाइक हम ये थीम स्टाइल या ये थीम स्टाइल अपने डॉक्यूमेंट पे अप्लाई करना चाहते हैं, आप वो थीम स्टाइल पर क्लिक कर देंगे, वो थीम स्टाइल हमारे डॉक्यूमेंट पे अप्लाई हो जाएगा। फिर हम नेक्स्ट कमांड आता है कलर्स का। अगर हम कलर्स चेंज करना चाहते हैं अपनी थीम्स का तो हम यहाँ से कलर्स के ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक करेंगे। आप इन बॉक्सेस में से कोई पर्टिकुलर कलर जो है अपनी थीम को नहीं दे सकते। हम यहाँ से इन कलर्स में से ही कलर्स जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। आप जैसे ही अपने माउस को इन कलर्स पर रोल ओवर करेंगे वो कलर जो है आपका लाइव प्रीव्यू भी दिखाएगा। आपको जो कलर भी अपने डॉक्यूमेंट के लिए सुटेबल लगता है हम क्लिक करके उसे अपने डॉक्यूमेंट पे अप्लाई कर सकते हैं। लाइक हम इस पर क्लिक करते हैं और वो कलर हमारे डॉक्यूमेंट पे अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट है फ़ॉन्ट का। अगर हम अपनी थीम का फ़ॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर काफ़ी सारे फ़ॉन्ट स्टाइल दे रखे हैं। जो भी फ़ॉन्ट स्टाइल हमें अपने डॉक्यूमेंट के लिए सुटेबल लगता है हम क्लिक करके उसे अप्लाई कर सकते हैं। लाइक हम ये फ़ॉन्ट स्टाइल अपने डॉक्यूमेंट पे अप्लाई करते हैं। नेक्स्ट है इफेक्ट्स का। जो इफेक्ट्स हैं वो सिर्फ हमारे पिक्चर या फिर स्मार्ट आर्ट पे ही अप्लाई होंगे। आप देखेंगे कि ये स्मार्ट आर्ट जो हमने यहाँ इंसर्ट किया है, जो इफेक्ट्स हैं यहाँ पर थीम ग्रुप्स में इफेक्ट्स, वो सिर्फ हमारे स्मार्ट आर्ट पे ही अप्लाई होता है या फिर शेप्स पर या फिर पिक्चर्स पर। आप देख रहे हैं कि जिस भी इफेक्ट पर आप अपने माउस को रोल ओवर करते हैं आप वो इफेक्ट अपने स्मार्ट आर्ट में देख सकते हैं। आपको जो इफेक्ट भी अपने स्मार्ट आर्ट पे अप्लाई करना है, लाइक हम ये टेक्स्ट अपने स्मार्ट आर्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं, हम क्लिक करके उसे अपने स्मार्ट आर्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। Thank you.